नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आगम सिंह सिसोदिया, स्वागत है आप सभी का। आज जो हम टॉपिक टच करने वाले हैं वो है angiography और angioplasty. Angiography एक डायग्नोस्टिक टेस्ट है जिसके थ्रू वेन्स और आर्टरीज में हुए ब्लॉकेज का पता लगाया जाता है, और angioplasty एक वो टेक्निक है जिसके थ्रू उस ब्लॉकेज को हटाया जाता है ताकि नॉर्मल ब्लड सप्लाई वापस से शुरू की जा सके। इन दोनों टेक्निक्स के बारे में हम अच्छे से देखेंगे इस वीडियो के अंदर, लेकिन उससे पहले कुछ सवालों के जवाब हमें जानना बहुत ज़रूरी है कि आखिर ये डिपोजिशन होता क्यों है, आखिर ये ब्लॉकेज होते क्यों हैं और इन ब्लॉकेज का कारण क्या होता है, और अगर ब्लॉकेज हो जाते हैं तो इनसे हमारी बॉडी को क्या फ़र्क पड़ेगा, अगर कुछ फ़र्क पड़ेगा तो वो क्या होगा। तो इन सवालों के जवाब जब हम जान लेंगे तो हमें angiography और angioplasty को समझने में और भी आसानी होगी और और इंटरेस्ट आएगा ताकि हम उन्हें और अच्छे से समझ सकें। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं कि अगर आप इंग्लिश ज़्यादा प्रेफर करते हैं इन कंपेयर टू हिंदी तो आप इस वीडियो को सेम टू सेम इंग्लिश में देख सकते हैं मेरे दूसरे चैनल डिजीज़ मीडिया पर जाकर। वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां जाकर आप इस वीडियो को देख सकते हैं। और अगर आप हिंदी में कंटिन्यू करना चाहते हैं तो इस वीडियो के साथ बने रहिए। सबसे पहला सवाल है कि आखिर ये ब्लॉकेज होते क्यों हैं। ब्लॉकेज का कारण है अवरोध आना, मतलब हमारी जो वेन्स और आर्टरीज जो कि एक ट्यूब की तरह है जो कि पूरी बॉडी में ब्लड सप्लाई कर रही हैं, उनके बीच में किसी चीज़ की रुकावट आ जाना, इसकी वजह से ब्लॉकेज होता है। जैसे कि कोई नाली है, कोई ड्रेनेज है जिसके जिसके थ्रू वाटर बहता है, पानी बहता है, कचरा बहता है, लेकिन जब बहुत सारा कचरा एक्यूमुलेट होकर के एक नाली के एक सिरे पर इकट्ठा हो जाता है तो वो उसको क्या कहेंगे, ब्लॉकेज। उसी तरह से हमारे ब्लड के अंदर कुछ इम्प्योरिटीज़ होती हैं, उसकी वजह से वो इम्प्योरिटीज़ क्या करती हैं, कई बार एक जगह जाके इकट्ठी हो जाती हैं और उस इकट्ठे हो जाने की वजह से वो नाली जो है, हमारी जो वेन्स हैं, जो हमारे ट्यूब्स हैं, उसको ब्लॉकेज कर देती है। इससे ब्लड फ्लो प्रॉपर हो नहीं पाता, इसकी वजह से ब्लॉकेज होते हैं और उसे हम बोलते हैं प्लाक डिपोजिशन। अब ये प्लाक डिपोजिशन का कारण क्या है, यानी कि कॉज क्या है? कॉज है ब्लड के अंदर हाई कोलेस्ट्रॉल होना या फिर हाई ट्राइग्लिसराइड्स का होना। देखिए, कोलेस्ट्रॉल लेवल आपने कई बार सुना होगा, कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा फैटी फूड खाने से, और ट्राइग्लिसराइड भी एक तरह का फैट ही है। तो जब ज़्यादा फैटी फूड्स हम खा लेते हैं या फिर ज़्यादा शुगरी फूड्स हम खा लेते हैं, जैसे ज़्यादा चीनी वाले, उससे क्या होता है कि हमारी बॉडी के अंदर फैट डिपॉजिशन ज़्यादा बढ़ जाता है। इतना बढ़ जाता है कि वो वेन्स और आर्टरीज़ के अंदर जाके भी डिपॉजिट होने लगता है। बॉडी के साइड में तो वो होता ही है, लेकिन वेन्स और आर्टरीज़ के अंदर भी वो जाकर डिपॉजिट होने लगता है। इसकी वजह से ये जो प्लाक फॉर्मेशन है, जो ब्लॉकेज है, वो देखने को मिलता है।
अब यहाँ सवाल आता है अगला कि आखिर ये प्लाक डिपोजिशन और ये ब्लॉकेज से हमको क्या नुकसान है। देखिए, अगर कोई भी ब्लड सप्लाई हो रही है हमारे बॉडी के अंदर तो अगर कंटिन्यूस हो रही है तो सारे बॉडी के सेल्स, सारे ऑर्गन्स को प्रॉपर ब्लड मिल रहा है, जिसकी वजह से वो प्रॉपर वर्क कर पा रहे हैं। लेकिन अगर प्लाक फॉर्मेशन की वजह से ब्लड सप्लाई प्रॉपर नहीं हो पा रही तो उस जो ऑर्गन है, जो हमारे टिश्यूज़ है, जो सेल्स हैं, उनको प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं मिल पाएगी। इसकी वजह से जो हमारे बॉडी के ऑर्गन्स हैं वो ढंग से काम नहीं कर पाते। इसकी वजह से कई सारे जो ऑर्गन फेलियर हैं वो देखने को मिलते हैं और साथ में चेस्ट पेन आपको देखने को मिलता है। तो डॉक्टर्स क्या रिकमेंड करते हैं कि आपको angiography करानी है और अगर angiography में कुछ डायग्नोस होता है तो आपको angioplasty, जो कि उसका ट्रीटमेंट है, वो करना होता है। तो अब हम बारीकी से समझेंगे कि angiography क्या है और angioplasty क्या है। तो सबसे पहले बात करते हैं angiography की। angiography एक डायग्नोस्टिक टेस्ट है जिसके थ्रू जो ब्लॉकेज है, जो ब्लॉकेज आर्टरी है या जो भी ब्लॉकेज पार्ट है उसका पता लगाया जाता है। अब इसके प्रोसीजर को थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा ताकि आपको ये angiography का कॉन्सेप्ट पूरी तरह क्लियर हो जाए। देखिए, इसका प्रोसीजर स्टार्ट होता है, डॉक्टर सबसे पहले हमारी जो रिस्ट होती है, रिस्ट या फिर एक जांग का एरिया, वहाँ से कैथेटर को इंजेक्ट करते हैं। कैथेटर एक बारीक सी ट्यूब होती है, एक बारीक सा पाइप होता है जो कि हमारी नस के थ्रू, आप समझ सकते हैं नस कितनी बारीक होती है, तो उस नस से भी बारीक एक पाइप होता है, उसको नस के थ्रू या तो यहाँ रिस्ट से डाल देंगे या फिर जांग की नस से डालेंगे और उसे धीरे धीरे करके हार्ट तक पहुँचा देंगे एक्सरे की गाइडेंस में। एक्सरे क्या है? एक्सरे गाइड का काम करता है। एक्सरे से पिक्चराइज फॉर्म में डॉक्टर्स को बाहर स्क्रीन पे दिखता रहता है कि यह कैथेटर इस वेन में जाते जाते हार्ट तक, मतलब जो रास्ते का ट्रैकिंग है वो एक्सरे के थ्रू किया जाता है। तो सबसे पहले क्या हुआ, कैथेटर को अंदर डाला गया हार्ट तक, ठीक है। जब हार्ट तक कैथेटर पहुंच गया उसके बाद डॉक्टर क्या करते हैं, उस कैथेटर यानी कि उस बारीक ट्यूब में जो कॉन्ट्रास्ट डाई होती है, एक तरह की स्पेशलाइज्ड डाई होती है जो कि वहाँ उस कैथेटर के अंदर डाली जाती है। वो कैथेटर से होते हुए वो डाई कहाँ पहुँच जाती है, कोरोनरी आर्टरी में, जो मेन आर्टरी है हार्ट की, जहाँ से ब्लड सप्लाई हार्ट को मिलती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड सप्लाई जो हार्ट को मिलती है, उसमें वो डाई पहुंच जाती है। मतलब कैथेटर से इस पाइप के थ्रू या हार्ट तक पहुंची वो डाई और वहाँ डाई उस कोरोनरी आर्टरीज में फैल गई। अब डाई का काम क्या होता है, डाई क्या करती है, जो ब्लॉकेज है, जो भी एरिया है, सारी की इमेजिनिंग यानी कि उसके फोटोज़ पिक्चर्स अंदर का लेने में और डॉक्टर को दिखाने में आसानी करती है। अब आती है थर्ड स्टेप जिसे बोलते हैं एक्सरे इमेजिंग। एक ऐसी टेक्निक है जिसके थ्रू आर्टरीज और वेन के अंदरूनी भाग को डॉक्टर्स द्वारा जांचा जाता है, यानी कि कहाँ पर ब्लॉकेज है या फिर कहाँ पर प्रॉब्लम्स हो रही है, तो उससे जांचा जाता है। और डॉक्टर्स इस एक्सरे इमेजिंग के थ्रू एक रिपोर्ट तैयार करते हैं जिसे बोलते हैं angiogram. यहाँ पर आप ध्यान से समझिएगा क्योंकि angiogram एक रिपोर्ट का नाम है और angiography एक टेक्निक का नाम है जो कि एक टेस्ट कराने का काम करती है। तो यहाँ पर डॉक्टर्स पता लगा लेते हैं angiogram के थ्रू कि कहाँ पर ब्लॉकेज है, किस पर्टिकुलर सेगमेंट में ब्लॉकेज है, ठीक है।
इस ब्लॉकेज का पता लगाने के बाद डॉक्टर्स पेशेंट को सजेस्ट करते हैं कि अब आपको angioplasty करवानी होगी। अब angioplasty क्या है, एक ट्रीटमेंट प्रोसीजर है जिसके थ्रू उस ब्लॉकेज को हटाया जाता है ताकि प्रॉपर ब्लड सप्लाई हो सके। तो इसके लिए डॉक्टर क्या करते हैं, जो कैथेटर हाथ या फिर जांघ की नस से हमारे हार्ट तक पहुंचाया गया था, जो बारीक सी ट्यूब पहुंचाई गई थी, उसके थ्रू एक बारीक सा तार डालते हैं अंदर, एक बारीक सा वायर उसी कैथेटर से होते हुए उस ब्लॉकेज एरिया तक पहुंचाया जाता है। ठीक है, ब्लॉकेज एरिया तक जब वो तार पहुंच जाता है उसके बाद डॉक्टर्स क्या करते हैं कि उस तार के सहारे एक बारीक सा गुब्बारा, एक छोटा सा बलून उस तार के थ्रू उस ब्लॉकेज एरिया तक भेजते हैं। उस बलून को भेजने के बाद उस ब्लॉकेज एरिया तक जब वो बलून पहुंच जाता है तो उस बलून को फुलाया जाता है और वापस से उससे हवा निकाली जाती है, बार बार फुलाया जाता है, उसकी हवा निकाली जाती है। इससे क्या होता है, वो प्लाक डिपोजिशन क्या होता है, वो सुकड़ता जाता है, वो साइड में होता जाता है प्लाक डिपोजिशन, और जो आर्टरी वो थोड़ी सी चौड़ी होती जाती है, जिससे क्या होता है कि जो ब्लड सप्लाई है वो नॉर्मल होने लगता है। ये एक प्राइमरी टेक्निक है जिसके थ्रू मतलब सिर्फ एरिया को क्लियर किया गया है, यानी कि एरिया को सिर्फ आपने अभी क्लियर करा है ताकि नॉर्मल फ्लो हो सके। तो ऐसा करने के बाद जब आर्टरीज में गैप क्रिएट हो जाता है, जब आर्टरीज के बीच में से ब्लड इजीली फ्लो होने लगता है और प्लाक जो है वो साइड में हो जाता है, तो डॉक्टर्स क्या करते हैं, उस बलून को वापस निकाल लेते हैं उस कैथेटर के थ्रू, और दोबारा से एक और बलून उस वायर के थ्रू उस ब्लॉकेज एरिया तक पहुंचाया जाता है। लेकिन इस बार वो बलून अकेला नहीं होता, उस बलून के ऊपर होता है एक stent, जैसे अगर हिंदी में बोलें या सिंपल लैंग्वेज में बोलें तो उसे छल्ला बोलते हैं। तो उस छल्ले को, उस stent को उस बलून के ऊपर लगा करके उस ब्लॉकेज एरिया तक पहुंचाया जाता है। पहुंचने के बाद उस बलून को फुलाया जाता है, वापस से एयर दे करके उस बलून को फुलाया जाता है। इससे क्या होता है, वो जो बलून तो फूलता है लेकिन stent भी साथ साथ उसके साथ फूलने लगता है और बड़ा हो जाता है। फूलने से यानी कि उसकी आकृति बदल जाती है और वो आर्टरी के शेप का होकर के आर्टरी के साथ फिक्स हो जाता है। जो stent है, जो छल्ला है, वो आर्टरी के साथ फिक्स हो जाता है। वहीं पे फिक्स हो जाने के बाद डॉक्टर्स उसे एक्सरे इमेजिंग से देख लेते हैं कि ये फिक्स हो चुका है। उसके बाद वो बलून को वापस से सुकोड़ करके वापस से उसकी हवा निकाल कर उस बलून को कैथेटर से बाहर निकाल लेते हैं और कैथेटर को भी बाहर निकाल लेते हैं, वायर को भी, सभी चीज़ें जो भी अंदर डाली गई थी उन सभी को बाहर निकाल लिया जाता है। यहाँ पर एक और आपको क्वेश्चन आ रहा होगा कि जो डाई डाली थी angiography में वो कहाँ जाएगी? वो नॉर्मली यूरिन के थ्रू एक्सक्रीट हो जाएगी क्योंकि वो हमारी बॉडी के काम का पार्ट नहीं है। तो इस angioplasty के ट्रीटमेंट से क्या होता है कि वो एक टनल की तरह वहाँ पर ये stent डला हुआ होता है, जिससे जो प्लाक डिपोजिशन है वो हमेशा दबा ही रहता है और जो ब्लड फ्लो है वो बड़ी आसानी से ईजिली नॉर्मली वापस से सर्कुलेट हो सकता है।
तो यहाँ पर आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है, जैसे कि कई पेशेंट्स में देखा गया है कि angioplasty के बाद भी प्लाक डिपोजिशन की समस्याएं देखने को मिलती हैं। तो आखिर इसका क्या परमानेंट सॉल्यूशन है कि कैसे प्लाक फॉर्मेशन को रोका जाए? तो इसके लिए तीन चीज़ें आपको करना बहुत इंपॉर्टेंट है, जिनको अगर आप कर लें तो आपको काफ़ी राहत मिलेगी कि इन प्लाक डिपोजिशन से आपको छुटकारा ही मिल जाएगा एक तरह से। तो सबसे पहला सॉल्यूशन है कि आपको हेल्दी हार्ट डाइट लेनी होगी, यानी कि ऐसी डाइट जिसके अंदर फैट्स और शुगर कम हो, क्योंकि जैसा कि आपने देखा फैट्स की वजह से जो प्लाक डिपोजिशन है वो होते हैं, जैसे कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड्स, जो कि हमारी वेन्स के अंदर जम जाते हैं। तो अगर हम उनका इंटेक प्रॉपर लेंगे, उनको ज़्यादा मात्रा में नहीं लेंगे, तो वो ज़्यादा हमारी हार्ट्स की वेन में या फिर आर्टरीज़ में डिपॉजिट नहीं होंगे। दूसरी चीज़, आपको एक्सरसाइज रेगुलर मेंटेन में रखनी पड़ेगी, आपको एक्टिविटीज़ आपकी बढ़ानी होगी, यानी कि आपकी बॉडी एक्टिविटीज़ जितनी काम करेंगी उतना आपकी बॉडी हेल्दी रहेगी। तीसरा और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर आपकी एज और आपकी हाइट के हिसाब से अगर आपका वेट ज़्यादा है तो आपको वेट को कंट्रोल करना होगा, क्योंकि इस फैट डिपॉजिशन की वजह से ये सिर्फ आपका मोटापा नहीं बढ़ाता, ये आपके हार्ट्स के अंदर जाके और भी कई सारी प्रॉब्लम्स कर सकता है, जिससे हार्ट अटैक जैसी समस्याएं आपको देखने को मिल सकती हैं। तो वेट लॉस एक बहुत बड़ा उपाय है जिससे आप इन बीमारियों से बच सकते हैं। तो ये था angiography और angioplasty के बारे में। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपकी नॉलेज कहीं ना कहीं एनहेंस हुई होगी। अगर आपको ये वीडियो किसी भी तरह हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने फैमिली मेम्बर्स और अपने फ्रेंड्स के साथ। और अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह के वीडियोस लेके आता हूं। और अगर आप चाहें तो मुझे ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और साथ ही मेरे इंग्लिश चैनल डिजीज मीडिया को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि वहां पर भी मैं कुछ इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेके आता हूं। तो आज के लिए कुछ इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।